नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागर है तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है आपने शाओमी के डिवाइस पे आटो रोटेट नोट वोर्किंग प्रॉब्लेम फिक्स्ट कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर होता क्या है हम जो है भी अपने आटो रोटेट मोट को यहाँ पर उन कर देते हैं ठीक है तो आटो रोटेट काम नहीं करते हैं और यहां पर हमें प्रॉब्लेम आ जाते हैं तो अगर दोस्तों आपके फोन पे भी auto rotate जो है काम नहीं कर रहा है तो इस वीडियो को आज तक जरू से देखना solution को follow कर लेना तो आपका auto rotate mode का जो problem में वो fix हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए बैल आइकोन को click जरू से कर लेना तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना है mobile को एक बार restart कीजिए और restart करने के बाद दोस्तों आपना जो auto rotate mode उसको burn कर दिए और on कीजिए ठीक है ऐसा आपको follow करना है recent button पर click करें और सारे के सारे आपके जो system है उसको clean करें जितने भी recent apps open है उन सब को clean कर दीजिए ठीक है recent apps clean करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा mobile को restart करना है और check करना है ठीक है कि आपका problem solved हो जाना चाहिए और कभी कई लोगों का जो problem है वह भी fix हो जाते ठीक है अगर आपका problem अभी भी solve नहीं हो रहा है तो आप जाए mobile setting पर about phone पर जाए mobile software को update कर लेजिए mobile software update करने के बाद दोस्तों आपका problem solved हो जाएगा ठीक है तो mobile software को update जरू से कर लेना सारे साथ दोस्तों अगर आप reset करना चाहोगे आप आपका problem fix हो जाएगा ठीक है factory reset कर दीजे mobile को तो आपका यह जो problem है यह भी fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप आपने auto rotate problem को fix कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों वस इतने अगर आपको इसके रिलेटर पर कोई भी issue आते तो दोस्तों हमें आप जो है comment section पर जरू से बता दीजेगा तो आज के इस वीडियो पर बस इतना है thanks for watching